हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त aijaz shah। Friends, crypto market once again downward जो है वो जाने लगी है। उसका रीज़न क्या है यहाँ पर देखने समझने की कोशिश करेंगे। बिटकॉइन का प्राइस अगर डाउन आता है, इथेरियम का डाउन आता है तो कहाँ तक आ सकता है और उसका ही असर शिबा इनु और डिफरेंट और जो crypto करेंसीज हैं उन पर आने वाला है। इसलिए ये video आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। video को देखना कंटिन्यू कीजिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपने टॉपिक पर चलते हैं। सबसे पहले जो चीज़ आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ दोस्तों वो है कि Binance को यहाँ पर वंस अगेन सू किया गया है और ये न्यूज़ जो है वो हमारे सामने आई है कॉइन डेस्क की तरफ से। और आपने देखा कि बिटकॉइन का प्राइस जो डाउन गया है उसके पीछे इस चीज़ का भी एक रीज़न है। तो आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं SEC secret Binance court filing has observed bracing for bad news. तो मतलब सीक्रेटली उसको सू किया गया है कोर्ट के अंदर, उसको एक वंस अगेन एक नया केस जो है वो वहाँ पर बनाया गया है। लेकिन the problem is कि इसके अंदर क्या कुछ है वो पब्लिकली मतलब लोगों को नहीं बताया जा रहा, बाहर नहीं लाया जा रहा कि किन चीज़ों में Binance को जो है वो सिंधी में कहते हैं काबू करने की कोशिश की जा रही है, एक्चुअली सीन क्या है। लेकिन कुछ चीज़ें जो है वो आपके साथ यहाँ पर जो है वो शेयर करना बहुत ही ज़रूरी है, इंक्लूडिंग, uh, BUSD and BNB। इसका असर बाकी crypto करेंसीज पर आपको जो नज़र आता है वो तो मतलब होना ही है, लेकिन ज़्यादा जो असर आना है दोस्तों वो आना है BUSD पर। मतलब, अ, लेकिन एक तरह से ये है कि BUSD को तो वो ख़त्म ही करने जा रहे हैं। BNB एक बहुत ही बड़ा टोकन Crypto मार्केट का समझा जाता है और आपको पता ही है कि टॉप के कॉइन्स में आता है, लेकिन इस वक्त वो उताब का शिकार है। अब उसकी प्राइस और भी डाउन आने के चांसेस हैं। डाउन कहाँ तक आ सकती है दोस्तों, मेरा ख्याल है कि ये फिगर जहन में बिठा ले। अगर ये चीज़ और भी ज़्यादा कंटिन्यू यहाँ पर करती है, लॉन्ग चलती है और Binance को इसी तरह से और भी फंसाने की कोशिशें जो है वो जारी रखी जाती हैं, तो BNB का प्राइस I think 194 तक आने के चांसेस है। 194 इस वक्त आपको जो है प्लस 200 मिल रहा है, 194 तक आने के चांसेस हैं। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखें तो BNB का प्राइस अगर 194 तक आता है तो मतलब क्या ये ख़त्म भी हो सकता है या मतलब हमारे वैलेट्स के अंदर BNB अल्टीमेटली होता है, क्योंकि हम ट्रेड करते हैं डिफरेंट टोकन्स एंड कॉइन्स जो है वो बाय करते हैं, तो ये चीज़ हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम पैदा कर सकती है कि क्या भैया ये ख़त्म भी हो सकता है। तो मेरा ख्याल है कि ख़त्म, अ, एवं ही नहीं हो सकता, it will take a bit time, क्योंकि इसका ताल्लुक सिर्फ Binance की एक्सचेंज के साथ नहीं है, लेकिन, अ, BSC एक चेन है और वहाँ पर BNB का यूजेज होता है, यूटिलिटी होती है। तो इसलिए इस चीज़ को जहन में रखकर आप थोड़ा, अ, जो मेरा ख्याल है कि इत्मीनान रख सकते हैं। और ये जो डेवलपमेंट दोस्तों SEC की जानिब से आई है वो आई है ग्रे स्केल की जो डिसीजन आया, अ, कोर्ट का, मतलब एक पॉजिटिव डिसीजन था, उसके बाद बिटकॉइन का और बाकी crypto करेंसीज का प्राइस ऊपर चला गया। उसके बाद वंस अगेन एक और तरीका यहाँ पर अपनाया गया है कि शायद cryptocurrency मार्केट को किसी तरह से और भी डाउन लेकर आया जाए, इसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं उनको वहाँ से निकाला जाए। I don't know why ये स्ट्रेटजी इन्होंने क्यों एसईसी ने या फिर अमेरिकन गवर्नमेंट ने अपनाई हुई है। शायद उनका कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम जितने भी उनके साथ चल रहे हैं उसका कोई सोल्यूशन ये यहाँ से लेना चाहते हैं, या इनको कोई फियर है कि ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा कोई आगे आने वाले दिनों में गले में पड़ सकती है, स्पेशली बैंकिंग सेक्टर को। तो यही रीज़न यहाँ पर हो सकता है। इसी को लेकर दोस्तों एक और न्यूज़ आपके साथ जो है वो शेयर करता चलूँ कि Bitwise withdraws Bitcoin and Ether market cap ETF application, ये भी एक बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है। इन्होंने दोस्तों मतलब 2019 के अंदर और फिर अर्ली 2023 में इन्होंने अप्लाई किया था कि हमें ईटीएफ की इजाज़त दी जाए। जिस तरह से अभी ये ग्रे स्केल को मतलब विक्ट्री हुई है और इस तरह की और बहुत सारी एप्लीकेशन जो वहाँ पर पड़ी हुई हैं, लेकिन इन्होंने अपनी एप्लीकेशन वापस ले ली है। अब इसका असर भी यही आया कि भैया इतना कुछ तो बुरा है कि ये एप्लीकेशंस ही इवन वापस लेकर जा रहे हैं लोग। अब इसमें अगर आप अपनी स्क्रीन पर देखें तो the SEC has delayed its decision on Bitcoin ETF application from Wisdom Tree, Invesco, Galaxy, Vallourec, VanEck, BlackRock, Bitwise and Fidelity. मतलब ये इतने सारे प्लेटफॉर्म्स जो है इन्होंने अप्लाई किया हुआ है और वो अपना डिसीजन नहीं दे रहे हैं। इनमें से मतलब ये एक जो प्लेटफॉर्म है बिटवाइज के नाम से, इन्होंने अपनी एप्लीकेशन विथड्रॉ कर दी और वापस ले ली है। रिसेंटली एक दोस्तों अप ट्रेंड मार्केट में आपने देखा होगा, उसका रीजन ब्लैक रॉक की एप्लीकेशन थी कि उन्होंने जस्ट अप्लाई किया है, उसको सुनकर ही इन्वेस्टर जो है वो बहुत ज़्यादा बुलिश हो गए थे और इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर अच्छी खासी आना शुरू हो गई थी। तो ये अगर आगे जाकर एक्सेप्ट होती है तो बहुत ही ज़्यादा बुल जो है वो आपको यहाँ पर मार्केट में नज़र आ सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों ये रिजेक्ट हो जाती हैं, मतलब एक के बाद दीगरे, एक के बाद दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, तो आपको एक बियर मार्केट बहुत ही बड़ा नज़र आ सकता है और क्रैश भी नज़र आ सकता है। रिसेंटली जस्ट दो तीन इस तरह की न्यूज़ आई है, जैसे Binance की मैंने आपको बताई और फिर ये बिटवाइज की बताई, तो ये इसी की वजह से अगर मतलब मार्केट दो तीन हज़ार डॉलर पीछे चला जाता है तो आप खुद अंदाज़ा करेंगे अगर ये एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती हैं तो क्या हो सकता है। अब मार्केट को थोड़ा देख लेते हैं तो बिटकॉइन का प्राइस आप यहां पर देख सकते हैं कि 26,000 डॉलर से नीचे चला गया और 25,000 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है और समथिंग मतलब 900 बी एस प्लस। और इथेरियम जो है वो 1640 पर ट्रेड कर रहा है। सेम टाइम पर बीएनबी आपको 214 पर मिल रहा है। रिसेंटली कुछ दिन पहले ये 207 और 209 तक ट्रेड कर चुका है। ये कल की जो न्यूज़ है परसों की जो कि Binance को लेकर आई है, उसके बावजूद भी 214 पर ये रुका हुआ है। और अगर आप कंपेयर करें बीएनबी को बाकी के साथ तो देखें कि बीएनबी जो है वो बहुत ज़्यादा गिरा है और एक्सआरपी थोड़ा ज़्यादा गिरा है। इस तरह से मार्केट के अंदर ये मूवमेंट्स चल रही हैं। अब बिटकॉइन अगर नीचे जाता है तो और कितना जा सकता है, तो मेरा ख्याल है कि सपोर्ट लेवल दोस्तों यहाँ पर जहन में बिठा लीजिएगा। सपोर्ट लेवल एक स्ट्रॉन्ग जो है वो टू मतलब ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर पर बिटकॉइन को मिलती है। वहाँ से प्राइस वंस अगेन जंप अप कर सकता है। आप अगर ये सोचेंगे यार कहाँ पर इसको हम बाय करें तो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर पर आप इसको जो है वो मतलब अपने ऑर्डर्स लगा सकते हैं। फिर जैसे ही आप जाए तो आप यहाँ से अपने प्रॉफिट्स निकाल सकते हैं। कुछ इसी तरह से इथेरियम जो है वो मतलब मेरा ख्याल है कि fifteen hundred dollar, even fifteen hundred dollar की रेजिस्टेंस सपोर्ट लेवल जो है वो बड़ी क्रूशियल होगी, क्योंकि यहाँ पर एक राउंड फिगर बन जाता है। BNB को मतलब मतलब हम ज़्यादा इसमें कुछ प्रेडिक्ट करने की कोशिश ही इवन नहीं करते, क्योंकि इसी पर ज़्यादा फोकस किए हुए इस वक्त एस ई सी, तो इसमें ट्रेड करना ज़्यादा रिस्की हो जाता है। अगर आप रिस्की ट्रेड लेना चाहते हैं तो इसमें कर सकते हैं, और भी अगर ये प्राइस इसका डाउन आ जाए तो एकदम से लगाएं और एकदम से मार्केट से एग्जिट कर लें, ये आप सारा सीन कर सकते हैं यहाँ पर। तो कुछ यही न्यूज़ थी दोस्तों। I hope video आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।